नमस्कार, MH One Prime में आप सभी का स्वागत। आपके साथ मैं हूं किरण। आज देश में अगर कोई बड़ी खबर है तो वो है नेशनल हेराल्ड का मामला, जिसमें Congress नेता Rahul Gandhi से लगातार तीन दिन तीस घंटे तक पूछताछ की गई है और सत्रह तारीख को वापस उन्हें बुलाया गया है पूछताछ के लिए। कई सवाल हैं जिसका जवाब वो लगातार दे रहे हैं और कई सवाल हैं जो ईडी की तरफ से अभी भी बचे हुए हैं और उन्हें उसके बारे में Rahul Gandhi से जानना है। लेकिन इन सब के बीच में आज हम पहुंचे हैं रॉबर्ट वाड्रा जी से मुलाकात करने के लिए, उनसे जानने के लिए, उनसे समझने के लिए कि प्रवर्तन निदेशालय की जो ये कार्रवाई है, उनकी तरफ से जो ये पूछताछ का दौर चल रहा है, इसे वो किस तरह से देखते हैं, Congress कैसे देखती है। और इन सब के लिए हमारे साथ एक्सक्लूसिव जुड़ चुके हैं रॉबर्ट वाड्रा जी। सर, ये जो ईडी का पूरा मामला चल रहा है, नेशनल हेराल्ड का मामला है, जिसमें Congress नेता Rahul Gandhi जो है उनको एक बार फिर से बुलाया गया, तीन घंटे, तीन दिनों में तीस घंटे तक ये पूछताछ चली है, कैसे देख रहे हैं आप और क्यों Congress के नेता इतने या कार्यकर्ता इतने नाराज दिख रहे हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं?
देखिए, जैसे आपने बोला दुरुपयोग, ये सरकार ईडी और कई एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आप किसी भी नागरिक से बात करेंगे, इस देश के नागरिक से, वो बोलेंगे, ईडी की बात करेंगे तो कहते हैं अरे वो तो बीजेपी के कहने पर ही लोगों को बुलाते हैं, परेशान करते हैं और उनका गलत इस्तेमाल हो रहा है। ये मैं एग्ज़ाम्पल से बोलूँगा क्योंकि जब कहीं भी स्टेट में इलेक्शन होता है तो वहाँ जो उम्मीदवार है, चाहे सीएम का हो या कोई मिनिस्टर हो, तो जो बीजेपी को लगता है उनके हित में नहीं बोलेगा तो उनके उनको नहीं, उनके परिवार को मुश्किल में डाला जाता है या परेशान किया जाता है। कैसे कि कोई भी पुराने केस ढूंढ लेते हैं और उनके ऊपर लादने की कोशिश करते हैं, खाली उस समय जब इलेक्शन हो रहा हो। या आप देखेंगे वेस्ट बंगाल में भी ममता जी के यहाँ परिवार के साथ यही हुआ और पूरे देश ने देखा कि ये समय उन्होंने इस्तेमाल किया ईडी का जो केसेस हैं उनके ऊपर लगाने का। और जब वो इलेक्शन ख़त्म हो जाता है तो उसका, उस केस का या परेशान होने का मतलब वो सारा टोटल फोकस वहाँ से हट जाता है। और मैं यही बोलूँगा कि अभी जो हालात हैं पूरे देश के, तो देश भर में आंदोलन ये शुरू हुआ था और इसको छुपाने के लिए एक 10 साल पुराना केस दोबारा इस समय पे राहुल को बुलाने का, ऑप्टिक्स क्रिएट करने का, और यहाँ तक भी नहीं, वो हद पार कर देते हैं कि सोनिया जी जो एक लीडर हैं देश भर में, दुनिया भर में उनको रिस्पेक्ट देते हैं, पर हमारे जो यहाँ पार्टी है बीजेपी, बिल्कुल गलत तरीके से महिलाओं के साथ बर्ताव करते हैं। और ऑल्सो एक लीडर जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी यहाँ त्याग दी अपने पति को, अपने इंदिरा जी को और राजीव जी को, मतलब उसके बाद भी, और उनकी तबीयत अभी इतनी नाजुक है पर उनको बुलाया जा रहा है। और अगर वो कोविड के लिए बोलते हैं तो कहते हैं ये खाली इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी बीमारी का कि हटने के लिए। देखिए, राहुल या मेरे परिवार बिल्कुल इनकार नहीं करेगा कि कभी भी उन्होंने अगर कोई भी समन मिला है और उन्होंने देखा है। मैं देखिए, मैं ज़्यादा राजनीतिक चीज़ों में पढ़ता नहीं हूँ और आ, मैं तभी इस सब्जेक्ट के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद पंद्रह बारी दस से बारह घंटे चाहे ईडी हो या पांच बारी इनकम टैक्स मेरे ऑफिस में आए हैं तो उनके साथ मैं बैठा हूँ, उनका तौर तरीका मैंने समझा। वहाँ भी मेरे को देखने को मिला कि उनको फ़ोन कॉल मिलते हैं, तरह तरह ऑफिसर अंदर आते हैं, तरह तरह उनका बिहेवियर अलग होता है। अगर कोई सवाल का जवाब ना दिया जाए तो वो कहेंगे ये ठीक नहीं है, आपको ऐसे, ये सही नहीं है, मैं दोबारा पूछूंगा। तो वो चाहते हैं कि हम जवाब ऐसे दें जो उनको लाभ हो या मतलब किसी राजनीतिक तौर से लाभ हो। तो ये आपको महसूस हो जाता है जब आप इतना समय है। तो इस सब्जेक्ट में मैं तो ज़रूर मैं बोलूँगा और कह सकता हूँ क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है इसमें। हमने तेईस हज़ार डॉक्यूमेंट दिए हैं और कभी भी अगर मुझे लगा है कि अगर कुछ गलत हुआ हो, उनको लगे कि जो भी असेसमेंट कर रहे हैं तो रीअसेसमेंट करिए, उस पर पेनल्टी लगाइए और उस मामले को ख़त्म करिए। पर ईडी का मामला जब शुरू हो जाता है वो खाली राजनीतिक तौर ख़त्म नहीं होगा, उसका कोई अंत नहीं है।
तो वो एक तरह से ख़त्म ही नहीं होता, जी।
मतलब कि आ, कुछ पता नहीं। देखिए, मुझे ये लगता है कि जब वो राजनीतिक तौर तरीके से ईडी को इस्तेमाल किया जाता है तो जब वो किसी को बुलाएंगे भी और वो ये नहीं कह सकते हैं कि हमें कुछ भी नहीं मिला, सब सब क्लियर है, हमने गलती की आपको बुला के, तो वो स्ट्रेच करते रहेंगे। क्योंकि मैं मैं फिर से ये दोहराऊंगा कि तीसरा दिन, चौथा दिन, दस घंटे, बारह घंटे, और मैंने खाली एक विशेष टिप्पणी दी थी राहुल को इंटरोगेशन शुरू होने से पहले कि आपको ये बोलेंगे आप कॉरपोरेट ही नहीं कर रहे हैं, वो ये सब जगह फैला देंगे नॉन कॉरपोरेशन कि आप सवाल के जवाब नहीं दे रहे हो, ये वो। मैंने उनको पहले ही बोल दिया इंटरोगेशन से पहले।
तो ये आपका एक्सपीरियंस रहा जिसके थ्रू आपने जी।
इनका मोडस ऑपरेंडी यही है। कैसे बोल सकते हैं कि हमने गलती की, इनको बुला के कुछ गलत मिला नहीं है और बिल्कुल स्पष्ट हो गया, सब कुछ क्लियर हो गया? नहीं, वो तो स्ट्रेच करेंगे क्योंकि ऑप्टिक्स इतना हो जाता है।
आपने कहा है कि चाहे वो ममता बनर्जी हो, वहाँ पर भी ईडी का को लाया गया। अगर हम देखें तो इस तरह से कई सवाल भी एक ये उठ रहे हैं कि ईडी तो हर किसी के खिलाफ, क्योंकि एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है सर, अगर उन्हें लग रहा है कि कहीं कुछ गलत हुआ है वो जांच कर रही है, और बीजेपी भी ये बात कह रही है कि अगर आप गलत नहीं है तो जांच करवाने में दिक्कत क्या है, क्या परेशानी है।
तो किसको लग रही है दिक्कत? को किसको लग रही है?
तो ये Congress कार्यकर्ता जो उतरे हुए हैं।
मेरी बात सुनिए, मैं पहले एक सवाल, मैं इसका जवाब दे दूं।
जी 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 जी।
राहुल छः घंटे नहीं, आठ घंटे नहीं, दस से बारह घंटे बैठे हैं। वो पूरी बिल्डिंग में जब ऑफिसर सारे निकल भी जाते हैं और दो लोगों को रहना पड़ता है क्योंकि राहुल वहाँ बैठे हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं नहीं, आपको मैं मौका नहीं देना चाह रहा हूँ कि आप कोई भी गलत मेरे तरफ से बोलेंगे, क्योंकि मैं यहाँ हर सवाल का जवाब दूंगा, मैं पढ़ूंगा मैंने क्या दिया है, उस जो जवाब दिया है उसको समझूंगा, पढ़ूंगा, और आप मेरे को दस बारह घंटे जितने भी ठहराने ठहराइए। उनको जो एक घंटा उन्होंने छुट्टी दी लंच के लिए, वो अपनी माता जी से मिलने गए क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब थी। उसमें भी मीडिया का हलचल हो गया कि उनको तो वापस आना था, ये है वो है। थोड़ा सोचना पड़ेगा कि सोनिया जी अस्पताल में हैं, वो भी थोड़ी परेशान हो रही होंगी कि उनके बेटे वहाँ हैं और ये पॉलिटिकल है, विच हंट है, ज़रूर सबको पता है, पूरे देश में पता है, पर ठीक है, वो एक लीडर हैं जो लोगों की बात को बुलंद करते हैं। जो इश्यूज़ बीजेपी हटाती हैं या छुपाती हैं उनको वो पार्लियामेंट में ज़रूर रेज़ करते हैं। चाहे कोविड का समय था, उन्होंने कहा कोविड की सुनामी आएगी तो बीजेपी वाले हंसने लगे। उसके बाद आप लोगों ने देखा कि क्या हुआ, कि कितने मौत हुई, और किसानों के लिए भी वो लड़े थे, तीन बिल वापस ले लिए गए। तो ऐसे कई मुद्दे हैं जो राहुल और प्रियंका ज़रूर लेते हैं लोगों की जो समस्या होते हैं।
नहीं सर, बीजेपी तो ये कह रही है कि Congress कार्यकर्ताओं जो सड़कों पे उतरे हैं, जो प्रदर्शन पूरे देश भर में चल रहा है अभी फिलहाल ईडी पूरे मामले को लेकर के, एल नेशनल हेराल्ड मामले को लेकर, तो कहीं ना कहीं Congress भ्रष्टाचार के मामले को दबाने की कोशिश कर रही है।
देखिए, वो तो ज़रूर ये बोलेंगे, पर कभी भी जो इनके स्पोक्स पर्सन हैं अपने मेंबर्स को या जो उनके बीजेपी के नेता हैं उनको बोलेंगे कि कोई रोक लगाएंगे, माफ़ी मांगेंगे जिसके लिए उन्होंने भेदभाव की पॉलिटिक्स करी है, जिसके वजह से पूरे देश में लोग नाराज़ हुए हैं, आंदोलन हो रहे हैं। आपने देखा है प्रशासन यहाँ हो या यूपी में हो, जहाँ वो लोगों को मार रहे हैं, लाठी से मार रहे हैं, जो ट्रीटमेंट है, जो मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, जो मैंने देखा है, जो आपके कोलीग्स जो अलग मीडिया वाले हैं जो दिखाते हैं और जो हुआ है वो मैं देख रहा हूँ कि इस तरीके के पॉलिटिक्स हमने तो कभी नहीं देखा कि जब प्रियंका जाती है लखीमपुर खीरी और वो पीड़ित परिवारों से मिलने जाती हैं जिनके यहाँ डेथ हुई है, और मतलब उनको भी मतलब अरेस्ट करके आप एक गेस्ट हाउस में छोड़ते हैं। फिर कोविड का समय है तो वो सफाई करते हैं तो कहते हैं वो इसी लायक हैं कि अपने झाड़ू ही लगाएं, पर जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी अपने झाड़ू लगाते हैं और उसकी बात करते हैं स्वच्छ भारत की, तो उनकी दो राय हो जाती है। तो इस तरीके की जो पॉलिटिक्स है हमने तो कभी नहीं देखी और लोग भी बहुत परेशान हैं इससे। तो वो देखते हैं जो एक लीडर है जो उनकी बात रखता है पार्लियामेंट में और उनके लिए बात करते हैं, ये परिवार बात करता है, तो ज़रूर वो, मैं कहूँगा कि ये खाली Congress के नेता नहीं है और Congress के वर्कर नहीं है। लोग तरह तरह से हर कोने में, भारत के हर कोने में ये लोग आंदोलन कर रहे हैं और ये Congress के झंडे लेकर नहीं चल रहे हैं, ये भारत के झंडे लेकर चल रहे हैं, देश के झंडे लेकर चल रहे हैं कि ये जो हो रहा है, माहौल क्रिएट हो रहा है, हम कैसे जिएंगे यहाँ, एकजुट होकर हमें जीना है। अभी कोविड से निकले हैं, बेरोज़गारी में ध्यान दीजिए, इकोनॉमी में ध्यान दीजिए, नए हेल्थ केयर में ध्यान दीजिए। कोविड आप सोच रहे हैं ख़त्म हो गया, पर कोविड बढ़ता जा रहा है। तो इस तरीके की राजनीति कभी नहीं देखी है। इस परिवार से नफरत है या डर है या कुछ ना कुछ है कि
इस परिवार से, मतलब गांधी परिवार,
बिल्कुल गांधी परिवार से या तो बीजेपी को नफरत है या क्योंकि वो सोचते हैं कि क्योंकि वो जो भी इनकी नाकामियां हैं वो बात करते हैं, वो जिक्र करते हैं, वो डरते नहीं हैं।
वजह क्या मान रहे हैं?
और जैसे मैं बोलूँगा डरते नहीं है कि मुझे भी घसीटा वहाँ ईडी के पास इनकम टैक्स, फाइनेंशियल इश्यूज, बहत्तर नोटिस एक दिन में आए हैं इनकम टैक्स के, कभी भी किसी ने नहीं सुना। आखिरी दिन सितंबर के 21 में आए हैं। फिर आप देखेंगे राहुल को अभी खींच रहे हैं, फिर आ, आ, सोनिया जी को बुलाने का इनका प्लान है। तो ये हर हद पार कर रहे हैं और जो एक दूसरे से अबव पार्टी लाइंस जो एक कंडीशन होती है, जो आप डायनामिक या जो भी बोलेंगे कि अपना रिलेशनशिप रखते हैं, वो उन्होंने सारा बिगाड़ दिया कि आप या तो हमारे तरीके से चलिए या जो भी हमारे अगेंस्ट बोलेगा तो हम इस तरीके से प्रेशर करेंगे। पर राहुल आ, मुझे क्लियर पता है वो डरने वालों में से नहीं है, वो इससे और मजबूत होंगे, जो भी सवाल है उसका क्लियर जवाब देंगे, स्पष्ट करेंगे हर चीज़, तब बाहर आएंगे। क्योंकि जितनी बारी भी बुलाना चाहे बुला सकते हैं। ये सारा माहौल है जो एक लीडर को दबाने का है और कुछ नहीं है, ऑप्टिक्स है। और आ, मुझे पता है कि राहुल इससे और मजबूत होंगे और और स्पष्ट होगा हर चीज़ और दिखाई देगा कि वो इन चीज़ों से भागने वाले नहीं हैं। वो ज़रूर हर सवाल का जवाब देंगे जैसे मैंने दिया था, जैसे मैं यहाँ था, और इससे और मजबूत होंगे और Congress को और मजबूत करेंगे। और बस यही है कि प्रशासन जिस तरीके की जैसे वो बुज़ुर्ग जो हैं नेता हैं, उनको मारा पीटा है, किसी का फ्रैक्चर हो गया, किसी का कुछ है, पूरे दिन पुलिस स्टेशन में छोड़ देते हैं जो वर्कर्स हैं, और महिलाओं को जिस तरीके से घसीटा जा रहा है, वो मतलब किस तरीके से आप कहोगे कि महिलाओं की सुरक्षा की बात करते हैं या किसी चीज़ भी। अगर कोई अपने लीडर के साथ खड़ा है, आप रोड तक नहीं उनको रोक रहे हैं, आप उनके घर के अंदर घुस के और एआईसीसी के बिल्डिंग के अंदर घुस के आप प्रशासन के द्वारा मतलब उनको तंग करने की कर रहे हैं, और पूरा ये पूरा देश टीवी पे देख रहा है।
एक डेलीगेशन जो है वो लोकसभा स्पीकर से भी मिलने के लिए गया है Congress का, इसी बिहेवियर और जिस तरह का बर्ताव हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल। अब अब कोई अथॉरिटी से तो ज़रूर वो जिक्र करेंगे, बात करेंगे, उम्मीद करते हैं। जैसे मैं कानून में पूरा भरोसा करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि कानून हमें बिल्कुल साफ, बिल्कुल अच्छा जजमेंट देगी, जो उनको दिखाई दे रहा है कि आदमी, हम लोग सारे पूरे परिवार हैं, कोई भी इल्ज़ाम लगाते हैं तो हम उसके जवाब देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं।
सर 2024 के लिए क्या Rahul Gandhi की लॉन्चिंग है, ये जो पूरे कार्यकर्ता सड़कों पे आज हैं, ऐसा बात निकल करके सामने आ रहा है तो?
नहीं, हर देखिए, जब इस तरीके का आ, माहौल होगा, बहुत सारी तरी बहुत सारे रूमर्स और आ, जो भी स्टेटमेंट्स हैं निकलेंगे, और आ, मैं यही कहूँगा लोग राहुल के साथ और जुड़ रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि ये लीडर जब निकलेंगे और मजबूत होंगे इससे, और और उनकी बात रखेंगे, और कोई रखेगा नहीं। कोई भी ऑपोजिशन लीडर किसी की बात नहीं करता है, क्योंकि वो डरते हैं कि नहीं यार हम बात करेंगे तो हमारे ऊपर और कोई इशू आ जाएगा, या ईडी आ जाएगी, या कोई और एजेंसी आ जाएगी, या किसी तरह हमारे ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो राहुल नहीं डरते हैं, प्रियंका नहीं डरते हैं। मैं अपने तरीके से अपना सेवा करता रहता हूँ, और जितना भी परेशान किया है मेरे दरवाजे खुले हैं ऑफिस के, घर के, जब भी वो आना चाहेंगे, क्योंकि हमें छुपाने के लिए कोई चीज़ नहीं है, सब यहाँ साफ है। बट हाँ, हम हैं परिवार जो देश के लोगों के लिए, देश की प्रगति के लिए आगे बढ़ते हैं, बोलते हैं, पार्लियामेंट में बात करते हैं, जिक्र करते हैं, उनके लिए लड़ते हैं। तो इसलिए इस परिवार को हर तरीके से दबाने की कोशिश की जाती है, जो नहीं होगी।
सर अगर फिर भी अगर देखा जाए तो नेशनल हेराल्ड का मामला तो है ही सर, क्योंकि यंग इंडियन पे जो चीज़ें चली जिसमें शेयर्स थे काफ़ी ज़्यादा, अब उसमें ऐसा हो रहा है कि ईडी की तरफ से एजेएल की जो फाइनेंस शीट है वो लाई जा रही है सामने, और उसमें पूछा जा रहा है कि इसमें जो लोन दिया गया उसके बारे में जिक्र क्यों नहीं है।
देखिए, एक तो जब इन्वेस्टिगेशन होती है ना, या अगर आपका केस कानून के द्वारा केसेस होते हैं तो उसको बोलते हैं सबजुडिस, कि उसके बारे में जिक्र नहीं की, की जाती है जब तक इंटरोगेशन चल रही है। और जैसे ये लोग ईडी के लोग या बीजेपी के लोग ये धीरे धीरे ये छोटी चीज़ें जो इंटरोगेशन की होती हैं निकालते हैं ना, वो गलत है, क्योंकि इंटरोगेशन हो रहा है वो ज़रूर हर चीज़ निकालें। जब जब मेरे से पूछा गया कि आपने पहला एक रुपये कैसे कमाया आपने, मेरे बेटे का वो पूछ रहे हैं कि ये भी काम कर रहे हैं तो इन्होंने अपना रिटर्न्स फाइल किया है, वो उसका कॉपी दीजिए। तो ये लोग रुकेंगे नहीं, ये लोग करते रहेंगे ये चीज़, और हमें झेलने की क्षमता है अब। और हम जो भी सवाल होंगे ज़रूर हर एजेंसी के पास ज़रूर देंगे। तेईस हज़ार डॉक्यूमेंट दिए हैं मैंने, तो सफाई होना चाहिए मतलब। और मैं कहूँगा कि पूरा परिवार है, मतलब कि हम लोग यहाँ हैं और हर जवाब, हर सवाल का जवाब देंगे, पर लोगों के लिए ज़रूर लड़ेंगे। पार्लियामेंट में उनका जो भी समस्या है वो आगे बोलेंगे, बात करेंगे, उसका समाधान ढूंढेंगे।
सर मैं पॉलिटिकल कुछ सवाल अगर पूछ लूँ आपसे। सर पॉलिटिकल ये कि Congress केंद्र में हमेशा से रही है, सत्तर साल सर सरकार में रही है और उन्होंने बहुत अच्छा सब कुछ किया है। मैं अगर पूरे सबको देखूं, इंदिरा गांधी से लेकर के सभी को, अभी के वक्त में जो थोड़े से एक दो राज्यों में जाकर के सिमट गई है, क्या वजह है सर? आपको क्या लग रहा है कि कहाँ पर क्या बदलाव करने की ज़रूरत है? और पार्टी छोड़ के भी कई नेता जो हैं वो थोड़े जा रहे हैं।
जो जाएंगे हम उनको बेस्ट विशेस देते हैं, जो खींचे जाते हैं कि आपको हम अच्छी पोजीशन देंगे, <laughs> पर क्या होता है कि उनमें उनके उनमें पेशेंस नहीं है, उनमें आ, समय, वो हर समय हम हमारी पार्टी रूल कर रही थी काफ़ी समय के लिए, और ठीक है बदलाव आया है तो हमें इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा, वापस लोगों के पास दोबारा जाना है या अंडरस्टैंडिंग करना है कि बदलाव आया है तो फिर हम भी उस बदलाव में और शामिल होना चाहिए और मेहनत करनी चाहिए, समझना चाहिए, इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए।
महत्वाकांक्षा।
तो समय आता है हर चीज़ का, और कभी पर हम भेदभाव की पॉलिटिक्स नहीं करते हैं। हम डटे हुए हैं जो सत्तर साल से, जो नेहरू जी के टाइम से, तो वो सोच हमारी बनी हुई है और हम भेदभाव की पॉलिटिक्स नहीं करते हैं। और चाहे जितना समय लगे, मुझे पता है पूरा परिवार लगेगा, और जो भी छोड़ना चाहेगा बहुत अच्छा है, छोड़ें। और मैं ये बोलूँगा जब समय बदलेगा तो वो सारे जो छोड़े हुए हैं वो वापस ज़रूर आएंगे, तो you know घर वापसी या जो भी आप उसको बोलना चाहेंगे, तो हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम हमारा मुकाम कुछ और है, देश को आगे ले जाना और देश के लिए प्रगति होनी चाहिए। बेरोज़गारी हमें उसमें ध्यान देना है, हेल्थ में ध्यान देना है, इकोनॉमिक्स जो इकोनॉमिक सिचुएशन है आप देखेंगे ठीक नहीं है। जो भी ये लोग आप आप देखेंगे एल आई सी जो गवर्नमेंट ने लॉन्च की थी 945 पे, 45 का डिस्काउंट दिया, आज 670, 650 पे गया है और हर रोज़ स्टॉक मार्केट गिर रहा है। जो भी ऑप्टिक्स भी ये लोग क्रिएट कर रहे हैं बीजेपी गवर्नमेंट, वो भी गिर रही है, वो दिखाई दे रही है और लोग बहुत नाराज़ हैं, तंग हैं, वो हमारे पास आते हैं। और जो भी मैं बोल रहा हूँ ये सारे एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, जहाँ आप किसी से भी मिलेंगे वो हमें बोलते हैं, क्योंकि उनको पता है आ, हम हम में झेलने की क्षमता है कि कोई भी आ जाए दफ्तर पे या कोई भी सवाल पूछ ले या हमें कहीं भी ले जाए या कुछ भी है, हम ज़रूर उसको संभाल लेते हैं। तो हम हम लोगों की बात समझते हैं और ज़रूर हाँ, जो भी चेंजेस आए हैं हमें उसको समझना पड़ेगा और और मेहनत करनी पड़ेगी।
सर, और जो राष्ट्रपति का चुनाव होना है प्रेसिडेंट का, इसके लिए ममता बनर्जी आई और उन्होंने विपक्ष को एक साथ करने की कोशिश की, Congress का क्या स्टैंड सर?
इकट्ठे होंगे, पूरा विपक्ष को इकट्ठा होना चाहिए और ज़रूर तभी हम लोग बदलाव ला सकते हैं और सही जो प्रेसिडेंट हैं वो चुने जाने चाहिए। तो ज़रूर Congress का साथ होगा कि सारे विपक्ष पार्टियों के साथ रहें और एक ही चुने जो आदमी देश के लिए सोचे और किसी प्रधानमंत्री के लिए नहीं।
सर, एक आखिरी सवाल है ईडी को ही लेकर के कि अब आगे की क्या स्ट्रैटेजी होगी Congress नेताओं की, क्योंकि सड़कों पे तो हैं ही कार्यकर्ता, जेलों में भी भरे जा रहे हैं Congress के नेता, और जिस तरह से एक बिहेवियर हो रहा है उसके लिए डेलीगेशन भी जा चुका है, अब आगे क्या होगा स्ट्रैटेजी?
आपको ये तो देश के पब्लिक से पूछना पड़ेगा, लोगों से पूछना पड़ेगा, क्योंकि खाली नेता लोग नहीं हैं और Congress के वर्कर नहीं है, पूरा देश खड़ा हुआ है राहुल के साथ और आंदोलन कर रहे हैं। और आपको देश से पूछना पड़ेगा कि वो रुकेंगे या नहीं। मेरे को नहीं लग रहा है कोई रुकेगा, वो राहुल के साथ हैं। जब तक राहुल को इंटेरोगेशन करते रहेंगे, बुलाते रहेंगे और ये बढ़ता रहेगा। इस तरीके का माहौल नहीं होना चाहिए और ऐसे लीडर्स को जिस तरीके का बर्ताव कर रहे हैं, चाहे प्रियंका प्रचार करते हैं या लखीमपुर जाते हैं, उनको धक्का मुक्की होती है, एक महिला को ऐसे खींचा जाता है। और फिर अगर आप सोनिया जी को बुलाएंगे और लोग नाराज़ होंगे कि एक औरत जो इतनी अपनी ज़िंदगी दी है देश के लोगों के लिए, जब वो प्रधानमंत्री भी कोई भी नहीं रोक सकता था उनको प्रधानमंत्री बनने में, उस टाइम भी उन्होंने इनकार किया कि ये उनका मकसद नहीं था। उनका मकसद था देश के लोगों के लिए प्रगति लाना, देश के लिए प्रगति लाना, देश के लिए लोगों के लिए कुछ करना, और वही उनका मकसद है। तो ज़रूर लोग मेरे हमारे परिवार के साथ हैं और वो जुटे रहेंगे और आप देखेंगे कि आपको ये सवाल लोगों से डालना पड़ेगा Congress के लोगों से,
तो जब आपने लोगों की बात की तो एक सवाल और जहन में आ जा रहा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, उन्होंने आज एक बात कही है, उन्होंने कहा है कि सत्येंद्र जैन जो उनके हेल्थ मिनिस्टर हैं उनको भी तो ईडी लेकर के गई, बट इस तरह से हम सड़कों पर नहीं आए हैं, तो हम चाहेंगे कि आप इस पर अपना पक्ष रखें।
क्योंकि आप कितनी पुरानी पार्टी है आप पार्टी और कितनी पुरानी पार्टी है Congress पार्टी, आप कभी भी उनको कंपेयर नहीं कर सकते हैं।
मैं ये कहूँगा कि लोग Congress पार्टी के साथ हैं, सबसे पुरानी पार्टी है। पार्टी ने इंदिरा जी को खोया, राजीव जी को खोया, सोनिया जी प्रधानमंत्री बनने से इनकार किए कि किसी और को बनने दीजिए, कि मेरा मकसद ये नहीं था। राहुल और प्रियंका ने अपना पूरा ज़िंदगी ज़िंदगी लगाया उसमें। तो इस पार्टी को आप मतलब कि आप पार्टी से बिल्कुल ना कंपेयर करिए। ज़रूर मैं यही कहूँगा कि उनके साथ भी, सत्येंद्र जी के साथ जो ईडी कर रही है वो नहीं होना चाहिए। अगर किसी ने गलत किया है कानूनी तौर से उनसे सवाल पूछिए, तरीके से करिए, पर जो भरोसा है एजेंसियों पर पूरे देश का और हमारा भी पूरा उठ गया है, क्योंकि हमने एक्सपीरियंस किया है ये, और भरोसा नहीं है उनके ऊपर, तो एजेंसियों को गलत ना इस्तेमाल किया जाए, उनको राजनीतिक तौर तरीके से दूर रखा जाए और बीजेपी को देश के लिए सोचना चाहिए और भेदभाव की पॉलिटिक्स ना रखें, सेक्युलर रखें। मेरा तो यही सोच है और मैं यही कहूँगा कि राहुल बिल्कुल साफ निकलेंगे, सारे जवाब देंगे सारे सवालों का, जितने बार भी बुलाया जाए, और बिल्कुल हर चीज़ स्पष्ट हो जाए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर MH One Prime से बातचीत करने के लिए। तो एक्सक्लूसिव हमारे साथ रॉबर्ट वाड्रा जी जुड़े हुए थे, जिन्होंने बेबाकी से अपनी बातों को रखा है, चाहे वो नेशनल हेराल्ड का मामला रहा हो, चाहे वो Congress जो एक सिमटती चली जा रही है दो राज्यों में और Congress के कुछ नेता जो है वो छोड़ करके पार्टी जा भी रहे हैं, तो बेबाकी के साथ उन्होंने कहा है जब Congress एक बार फिर से उभरेगी और फिर देश पर राज करेगी तो जो नेता जा रहे हैं वो वापस ज़रूर लौटेंगे। और इसी के साथ उन्होंने कहा है कि Congress पार्टी बहुत पुरानी पार्टी है, सड़कों पर उतरे हुए कार्यकर्ता सिर्फ कार्यकर्ता नहीं है, वो आम जनता है जो Congress को बहुत प्यार करती है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, लेकिन आप बने रहिए MH One Prime के साथ।